गुद मॉर्निंग मॉर्डें किट्स हाव यू आई होब यौल अगूड तोड़े आल टीच यू फुनिक साहन्स पार्ट टू ओके पिछली वीडियो पार्ट वन मैंने वावेल्स के ए लेटर से रिलेटिड कुछ वर्ट्स आपको पढ़ना सिखाय था और आज ए लेटर से रिलेटिड कुछ वर्ट्स को पढ़ना सिखायंगे तो चलिए देखते हैं ए लेटर के वर्ट को कैसे पढ़ते हैं यहाँ पर ए और डी है ओके ए का सावन होता है ए और डी का सावन होता है ड़ तो इसको मिला के क्या पढ़ेंगे एड़ तो आएए देखते हैं आप सभी फिर से मैं आप से कहती हूँ कि A to Z जितने भी अल्फवेट की हिंदी फोनिक सावन है आप उनको अच्छे से याद करिए तब ही आप वर्ट्स को पढ़ पाएंगे चलिए देखते हैं यहाँ है B E D तो इसको क्या पढ़ेंगे ब एड बेड ल एड लेड र एड रेड अब यहाँ पर क्या है E N E की सावन होती है A और N की सावन होती है न चलिए देखते हैं मिला कि कैसे पढ़ा जाता है प एन पैन ट एन टेन ह एन हैन Next one is E और G E की सावन होती है A और G की सावन होती है G A को मिला के कैसे पढ़ते हैं ल एग लग प एग पैग ब एग बैग Last one is E T E की सावन होती है A T की सावन होती है ट ए ट चलिए देखते हैं इसको मिला के कैसे पढ़ते हैं व एट वेट न एट नेट प एट पेट ओकी तो फिर से हम आपको एक बार रिवाइस करके बताते हैं कि फिर से कैसे पढ़ना है यह एड एड ब एड बेड ल एड लेड र एड रेड प एन पेन ट एन टेन ह एन हन ल एग लेग प एग पेग ब एड बेग व एट वेट न एट नेट प एट पेट I hope E-register related words को आपको पढ़ना बहुत अच्छे से आया होगा आपको समझ में भी आया होगा कि क्या करना है अगर आपको कुछ नहीं समझ में आता है तो आप comments में पूछ सकते हैं और आपको Ease के बाद A पढ़ाया मैंने E पढ़ाया मैंने और I को मैं पार्ट 3 में पढ़ाऊंगे आपको और Dear Parents आप से फिर से request है कि आप बच्चों को जितना ज़्यादा से ज़्यादा इनकी reading कराएंगी बच्चों के vocab उतने ही अच्छे होंगे English पढ़ने के लिए तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में Till then take care Thanks for watching